जय हिंद साथियों, मैं कमलेश सर आपका अपना यूट्यूब चैनल bioclasses में स्वागत करता हूं। बाबू आज का हमारा टॉपिक है fal ka Nirman, या फिर कह सकते हैं आप formation of fruit. चलिए हम अपने टॉपिक पे चलते हैं और अच्छी तरह से समझ लेते हैं कि fal ka Nirman kaise hota hai. देखिए बाबू, आज का हमारा टॉपिक है fal ka Nirman, इसको कहते हैं formation of fruit. Formation of fruit. इस टॉपिक में हम यही जानेंगे कि एक fal ka Nirman कैसे हो जाता है, ठीक है ना। चलिए हम समझ लेते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि fal ka Nirman पुष्प के किस भाग से होता है। तो fal ka Nirman जो है पुष्प के अंडाशय भाग से होता है। किससे होता है बाबू? पुष्प के अंडाशय भाग से होता है। देखिए यहाँ, यहाँ पे एक अंडाशय बनाएंगे, यानी कि ये है पुष्प का स्त्रीकेसर भाग, ठीक है ना। कुछ इस प्रकार से होता है, कुछ इस प्रकार होता है, ठीक है ना। तो ये है स्त्री केसर, पुष्प में जो गाइनोसियम होता है, ठीक है ना, उसका ये पार्ट्स है, ठीक है ना। इसको अंडाशय कहते हैं, इसको वर्तिका कहते हैं, इसको वर्तिकाग्र कहते हैं। अगर इंग्लिश में बात करें तो इसको अंडाशय कहते हैं, इसको स्टाइल कहते हैं और इसको स्टिग्मा कहते हैं। तो fal ka Nirman जो होता है वो होता है नीचे वाले हिस्से से, अंडाशय से, जिसको हम कहते हैं ओवरी। क्या बोलते हैं? ओवरी बोलते हैं, ठीक है ना। अब अगर हम इसका अगर अच्छी तरह से डेफिनेशन दें तो कैसे देंगे? कहेंगे कि फल एक परिपक्व अंडाशय है, ठीक है, या फिर कह सकते हैं कि अंडाशय से ही fal ka Nirman होता है, ठीक है, या फिर कह सकते हैं कि अंडाशय ही एक परिपक्व अंडाशय ही फल में परिवर्तित हो जाता है। अर्थात <clears throat> अंडाशय क्या करता है कि जब निषेचन हो जाता है इसमें काफी परिवर्तन देखने को मिलते हैं। क्या परिवर्तन देखने को मिलते हैं कि जितने प्लांट जो है भोजन बनाता है उसको फल के अंदर, मतलब अंडाशय के अंदर क्या करता है, रिजर्व करके रखता है। रिजर्व करेगा, संग्रह करेगा, तो उसको क्या होगा कि इसकी जो आकार होगी वो बढ़ेगी, और जैसे फूल जाएगा, मतलब अंडाशय जैसे ही फूल जाएगा, ठीक है ना, उसी फूले हुए भाग को हम क्या कहते हैं, फल कहते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि <clears throat> एक परिपक्व अंडाशय ही क्या है, फल है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया कि fal ka Nirman किस भाग से होता है, अंडाशय से होता है, ठीक है ना। अब देखिए <clears throat> अब यहाँ पर बात आता है कि जो फल के ऊपर जो कवर्ड पाए जाते हैं, ठीक है ना, जो कवर्ड होते हैं, जैसे मान लीजिए एक फल है, और फल के चारों तरफ कवर्ड पाया जाता है, जिसको हम लोग आम भाषा में क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं छिलका। क्या कहते हैं बाबू? छिलका। यानी कि फल खाते हुए उसको हम फेंक देते हैं, ऊपर वाला हिस्सा क्या करते हैं, निकाल करके फेंक देते हैं, उसको हम छिलका कहते हैं, ठीक है। तो अब छिलके का निर्माण कैसे होता है, मतलब फल के ऊपर का जो कवर्ड है, भित्ति है, उसका निर्माण कैसे होता है। तो यहाँ पर क्या है कि अंडाशय के चारों तरफ भित्ति पाई जाती है। क्या पाई जाती है? अंडाशय के चारों तरफ भित्तियां पाई जाती हैं, ठीक है ना। इसको कहते हैं अंडाशय की भित्ति, अंडाशय की भित्ति, ठीक है। अब अंडाशय की भित्ति से ध्यान दीजिएगा, अंडाशय की भित्ति से, ठीक है ना, फल भित्ति, फल भित्ति जिसको कहते हैं हम पेरिकार्प, यानी कि फल भित्ति का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है बाबू? फल भित्ति का निर्माण होता है। आपने क्या समझा कि जो फल के ऊपर जो कवर्ड पाए जाते हैं वो अंडाशय के चारों तरफ पाए जाने वाली कवर्ड से या आवरण से किसका निर्माण होता है? फल भित्ति का निर्माण होता है, ठीक है ना। अब कह रहा है कि फल भित्ति जो होता है वो तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है बाबू? तीन प्रकार का होता है, ठीक है। ये तीन की संख्या में पाई जाती है। पहला होता है बाह्य फल भित्ति, ठीक है, इसको कहते हैं एपिकार्प। और दूसरा होता है मध्य फल भित्ति, इसको कहते हैं मीजोकार्प, ठीक है। और तीसरा होता है अंतःफल भित्ति, इसको कहते हैं एंडोकार्प, एंडोकार्प। ये तीन भित्तियां हैं। इसको समझने के लिए सबसे आसान तरीका है, एक यहाँ पर क्या करना है, आम बना लेना है, ठीक है ना। यहाँ पर एक आम बना लीजिए, मैं कोशिश करता हूँ बनाने के लिए आम का फल, ठीक है। कुछ इस प्रकार एक आम बना लेना है आपको, ठीक है, इस प्रकार से एक आम बना लेना है, ठीक है। और इसको क्या करना है कि आम को एल एस सेक्शन करना है, लंबवत काट काटना है, लंबा जैसे काटा जाता है वैसे लंबवत सेक्शन करना है। इसको क्या कहते हैं, L S, L S longitudinal section, यानी कि लंबवत काट। जब लंबवत काट काटेंगे तो इसमें कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा, ठीक है, इसमें कुछ आपको इस तरह से दिखाई देगा और बीच में बीज दिखाई देगा, ठीक है, इस तरह से आपको दिखाई देगा। अब देखिए यहाँ पे ये जो सबसे बाहरी हिस्सा है जिसको हम छील करके फेंक देते हैं, जिसको छील कर फेंकते हैं उसको हम कहते हैं बाह्य भित्ति। ये खाने योग्य नहीं होता, किसी किसी में खाया भी जाता है, जैसे सेब वगैरह में खाया जा सकता है, ठीक है ना। कई ऐसे फल भित्तियाँ होती हैं जिसको हम खा जाते हैं। अब वो खाने के फल के माने फल के खाने के हिसाब से हम उसको खाते हैं या छिल करके फेंक देते हैं। अब देखिए यहाँ पर बाह्य फल भित्ति हो गया। जो रसीला और गुद्देदार भाग होता है जिसको हम खाते हैं उसको हम कहते हैं मध्य फल भित्ति, ठीक है। और अंदर की तरफ जाइएगा, जो बीज को चारों तरफ से कवर्ड करता है, जिसके अंदर बीज पाए जाते हैं, ठीक है ना, इसको कहते हैं हम अंतः फल भित्ति, यानी कि यह हार्ड होता है, ये बीज को सुरक्षित प्रदान करता है। तो यहां पर आपको आम में, आम में क्या नजर आया, तीनों भित्तियां नजर आई, ठीक है ना। क्या करने पर, एल एस सेक्शन करने पर, लंबवत काट काटने पर। तो इस तरह से फल भित्तियों का निर्माण हो जाता है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि फल कितने प्रकार का होता है, ठीक है ना। तो फल मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है बाबू? दो प्रकार का होता है। इसको समझ लेते हैं अच्छी तरह से हम लोग। फल दो प्रकार का होता है, ठीक है ना। एक होता है सत्य फल, सत्य फल जिसको हम जिसको हम ट्रू फल के नाम से जानते हैं, ट्रू फ्रूट, ट्रू फ्रूट के नाम से जानते हैं। और बाबू दूसरा होता है असत्य फल, असत्य फल इसको हम कहते हैं, ध्यान दीजिएगा अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाएगा। दूसरा होता है फाल्स, फाल्स फ्रूट। ये दो प्रकार होते हैं फल के। कितने प्रकार होते हैं बाबू? दो प्रकार होते हैं। कौन कौन से होते हैं? सत्य फल और असत्य फल। सत्य फल समझेंगे। सत्य फल का अगर डिफिनेशन दिया जाए तो खूब आसान तरीके से दिया जाएगा, बहुत ही आसान तरीके से दिया जाएगा। हम ये बात करें कि वह फल जो पुष्प के केवल अंडाशय भाग से, देखिए पुष्प के केवल अंडाशय भाग से, किससे बाबू? अंडाशय भाग से बनता है, या पुष्प बनने की प्रक्रिया में केवल पुष्प का अंडाशय भाग लेता है, उसको हम क्या कहते हैं? सत्य फल कहते हैं। क्या कहते हैं बाबू? इसको हम सत्य फल कहते हैं, ठीक है ना। उदाहरण में अगर हम बात करें कि कौन कौन सा उदाहरण आ जाता है, तो इसमें आ जाएगा आपका एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल में आ जाएगा आम, नारियल, ठीक है, मक्का, तरबूज, ठीक है ना, ये सारे के सारे क्या होते हैं, ये फल सत्य फल कहलाते हैं, क्योंकि इसका निर्माण केवल पुष्प के एक ही भाग अंडाशय से होता है, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, सत्य फल कहते हैं, ठीक है ना। दूसरा आपका है असत्य फल। असत्य फल उसे कहा जाता है जिसमें पुष्प के अंडाशय के अतिरिक्त, क्या बाबू, अंडाशय के अतिरिक्त कैलिक्स या फिर कोरोला या फिर पुष्पासन कोई भी भाग ले रहा है। क्या बाबू, क्या क्या भाग लेगा, अंडाशय के अतिरिक्त। एक बार अच्छी तरह से हम समझा देते हैं। अंडाशय के अतिरिक्त आपका क्या भाग ले सकता है, बाह्य दल पुंज या फिर दल पुंज या फिर पुष्पासन, इसमें से कोई भी अगर भाग ले रहा है फल बनाने में, ठीक है ना, तब हम इसको क्या कहेंगे, इसको कहते हैं असत्य फल। क्या बोलते हैं बाबू, असत्य फल इसको कहा जाता है, ठीक है ना। अब इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा सेब, काजू, नाशपाती, सेब, काजू, नाशपाती, ठीक है ना, स्ट्रॉबेरी, स्ट्रॉबेरी, सहतूत, ठीक है ना, कटहल वगैरह और भी सारे आ जाते हैं। ये जितने होते हैं ये सब क्या है, असत्य फल है, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको fal ka Nirman, फल और फल भित्ति और फल के प्रकार अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। यदि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।